नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का स्वारत है हमारे नए और इंटरेस्टिंग ब्लोग वीडियो में तो दोस्तों हमने कुछ दिन पहले स्वावल बजार का ब्लोग वीडियो बनाया था लेकिन अपलोड नहीं किया था तो फाइनली हमने सोचा चली अपलोड ही कर दिय जादा सही नहीं था इसलिए हमने अपलोड नहीं किया था लेकिन फिर भी हमने सोचा गये थे उतनी दूर मेहनत किया था तो चलिए अपलोड ही कर देते हैं तो ब्लोग काफी अच्छा है हमारे यहां से लगभग यहां से 14-15 किलो मीटर दूर है स्वाहल बजार वहीं का है ब इगनोर करना और काफी फेमस पजार है हमारे यहां की वहां हर चीजे मिलती हैं आप कोई भी चीज लेना चाहते हैं हर चीज वहां पर मिल जाएगी तो सड़क खराब थी और जो बहुत से इसमें दुकान जिसकी सड़क के अदम पास में थी उन लोगों की दुकान भी इसलिए हम अपलोड नहीं करना चाहते थे लेकिन फिर भी हमने सोचा चली अपलोड कर दिया जाए क्योंकि उतनी दूर गए थे मेहनत किये थे कि और एंपलोड़ी थे खो ऑलोड़ी और एंपलोड़ी खराब का ऑल से आपड़ी खराब हो चाहते जाए की उन बाहते कि अ झाल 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 तो यह बजार लखनाव फैजावाद हाईवे की पासी में पड़ जाती है दे सकते हैं आपको दिखाई देरा होगा लखनाव फैजावाद हाईवे का ओवर्वेश तो फैनली हम आ चुके हैं चाट की मसहूर दुकान जो की स्वहावल में बहुत ही जादा फैमस है इस चाट की दुकान पर बहुत ही जादा भीड़ लगती है आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा दुकान पर लगबग 6-7 लोग काम भी करते हैं और बहुत सी भीड़ लोहाँ पर बहुत से लोग आते हैं बहुत दूर दूर के लोग आते हैं वहाँ चाट खाने के लिए बहुत ही जादा फैमस है ये दुकान तो हम गुंते गुंते पहुंच चुके हैं सौहावल इस्टेशन पर तो देख सकते हैं लोग डाउन की वज़ा से देख सकते हैं एक भी आदमी आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा और जब लोग डाउन नहीं था उसके पहले यहां लगबग 100-100-200 आदमी हमेशा रहते थे साल के बारा महीं आप देख सकते हैं इसमें पूरा सून सान है यह स्टेशन कोई भी दूर दूर तक नहीं दिखाई दे रहा है और अगर जब इस्टेशन चलता है तो दिन भार वहां बहुत से लोग रहते हैं यहां बहुत से ट्रेने रुकती भी हैं बहुत से लोग यहां उ झाल झाल